Good morning my dear friends, मैं सोलू शर्मा आपके अपने यूट्यूब चैनल pyara chhabilepur की तरफ से आप सभी भाइयों का हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि हम आपको इस चैनल पे डेली राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा 2021 का previous year, वही 2021 मतलब previous year का exam paper जो है वो सॉल्व करवाते हैं। जो हम क्वेश्चन सॉल्व कराते हैं वो रीजनिंग से रिलेटेड है क्वेश्चन। हम आपको बताए थे कि 2021 में टोटल 12 या 13 टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था, तो उसमें से हम आप लोगों को 3 टाइप का क्वेश्चन बता चुके हैं। आज हम चौथा टाइप का क्वेश्चन देखेंगे कि ये क्वेश्चन किस प्रकार सा है। दोस्तों, अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप लोगों तक मेरा डेली का ये वीडियो आसानी से आप लोगों को मिल सके। मेरे भाइयों, अगर आप लोग डेली इस वीडियो को देख, देखेंगे, इस पेपर को सॉल्व करेंगे तो आप लोगों का डेली का डेली एक सेट जान लीजिए तैयार हो जाएगा रीजनिंग का। अगर रीजनिंग का आप लोग एक सेट तैयार कर लेते हैं तो उम्मीद करते हैं कि उसमें से बहुत से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं, उस टाइप के क्वेश्चन। दोस्तों, हम लगभग 5 साल से पढ़ा रहे हैं और एग्ज़ाम में हमारे कई बच्चे उत्तीर्ण भी हुए हैं। हर एक साल हर एक नए नए स्टूडेंट्स उत्तीर्ण होते हैं और वो भी वो लोग सॉल्व पेपर, ये जो पेपर है पिछले ईयर का, वो उसको सॉल्व करके तब जाते हैं, एग्ज़ाम देते हैं। पहले तो स्टडी स्वयं से करते हैं, जो टीचर पढ़ाते हैं, हम लोग जो पढ़ाते हैं वो पढ़ते हैं, उसके बाद ये पेपर सॉल्व करते हैं। तो हम आप लोग से भी यही कहेंगे कि आप लोग जहाँ से भी शिक्षा ले रहे हैं, जहाँ से भी आप लोग शिक्षा ले रहे हैं वो शिक्षा ग्रहण कीजिए। बट शिक्षा ग्रहण करने के बाद आप लोग अब आपके पास समय बिल्कुल नहीं है, तो आप लोग अब क्या करेंगे कि जो भी पिछले ईयर का क्वेश्चन पेपर है उसे सॉल्व कीजिए। हम आपको डेली इस चैनल पे रीजनिंग का क्वेश्चन पेपर 2021 का, 2020 का, दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार अट्ठारह का, 2019 का डेली सॉल्व कराएंगे। तो अभी हमारा 2021 का क्वेश्चन ख़त्म नहीं हुआ है, अभी उसे सॉल्व करेंगे आज, फिर अगला टाइप देखेंगे, अगला टाइप क्या होता है। आज देखते हैं हमारा कौन सा टाइप है। तो दोस्तों, देर ना करते हुए हम अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग देख रहे हैं कि राष्ट्रीय आय योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा 2021 ना। अब देखिए खंड एक सामान, सामान्य मानसिक योग्यता परीक्षण जो कि आप लोग पढ़ चुके हैं, और इसके बाद निर्देश 18 से 20 में प्रत्येक चार आकृतियां हैं, ये भी क्वेश्चन आप लोग कर चुके हैं। अगला टाइप देखते हैं दोस्तों, कैसा क्वेश्चन देखने को मिलता है। आप लोग अगला टाइप देख रहे होंगे कि यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया है, एक मिनट, देखिए यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन आपके सामने है, स्क्रीन पे ये क्वेश्चन आ गया है। क्या है कि निर्देश दिया है, निर्देश ये दिया है कि प्रश्न नंबर 21 से 26, प्रश्न नंबर 21 से 26 संख्या के श्रेणी क्रम पर आधारित है। अभी तक हम लोगों ने जो भी क्वेश्चन किया है वो वर्गीकरण से रिलेटेड था, वो फिगर प्रॉब्लम से रिलेटेड था, मतलब आकृति से, आकृति समस्या था, वर्गीकरण से था। और फिर इसके बाद पहला वीडियो, पहला वीडियो जो था उसमें हम एक फर्स्ट टाइप का देखे थे रीजनिंग। अब यहाँ पे हमारा जो है ये रीजनिंग, ये थर्ड, हाँ थर्ड टाइप का रीजनिंग शायद है। ये निर्देश देखिए प्रश्न 21 से 26 संख्या के श्रेणी क्रम पर आधारित है। प्रत्येक श्रेणी में एक या दो पद लुप्त हैं, जिसे प्रश्न चिन्ह यहाँ पे क्वेश्चन मार्क प्रश्न चिन्ह से दर्शाया गया है। नीचे दिए गए चार विकल्पों में से लुप्त पद को ज्ञात कीजिए। उसके विकल्प संख्या के विकल्प संख्या को सही प्रश्न संख्या के सामने अपने उत्तर पत्रक पर लिखिए। तो दोस्तों हमने निर्देश को पढ़ चुका है। यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि ये एक श्रेणी क्रम का क्वेश्चन क्वेश्चन है। किससे है? श्रेणी क्रम का क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए दो पद लुप्त है जो कि क्वेश्चन मार्क लगाया गया है। यहाँ पे आपको क्वेश्चन का आंसर लाना है। यहाँ पे दो क्वेश्चन का आंसर आएंगे। पहले देखते हैं श्रेणी क्रम में ये क्वेश्चन किया गया है तो ये क्वेश्चन किस प्रकार से सॉल्व किया है, क्या ऐड करके किया है कि माइनस करके किया है या फिर डिवाइड किया है या मल्टीपल किया है। देखते हैं किस प्रकार से सॉल्व हुआ। श्रेणी क्रम का क्वेश्चन है ये। यहाँ पे चार है, फिर यहाँ पे दस हो गया, इसके बाद बारह है, बाईस है, फिर छियालीस है, फिर चौरानवे, फिर एक सौ नब्बे है। और हमें लाना है यहाँ पे आंसर। आंसर में चार विकल्प दिया गया है, एक दो तीन चार, जो कि आप लोगों को क्या करना है इसे सॉल्व करके बताना है कि ऑप्शन नंबर एक सही है कि दो सही है कि तीन सही है कि चार सही है। तो दोस्तों इसे चलिए सॉल्व करते हैं। यहाँ पे देखिए चार है। अब चार का अगर गुणा, अगर चार का मल्टीपल यहाँ पे करोगे दो बार तो चार दूनी आठ होगा। क्या होगा? चार दूनी आठ होगा। और इसी आठ में प्लस दो करोगे तो चार दूनी आठ प्लस दो दस हो गया। इतना समझ में आया? ठीक इसी प्रकार दस का गुणा दो में करोगे दस दूना बीस, और बीस में दो जोड़ दोगे तो क्या हो जाएगा? बाईस हो जाएगा। इसी प्रकार बाईस गुणा दो में करोगे बाईस दूना चौवालीस और प्लस दो कितना हो जाएगा? छियालीस हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार छियालीस का गुणा दो में करोगे, छियालीस का गुणा दो में करके दो जोड़ दोगे तो यहाँ पे छियालीस दूना दो छंग बारह, एक दो चौका आठ एक नौ, बानवे आएगा। छियालीस दूना बानवे और बानवे में दो ऐड करोगे चौरानवे हो जाएगा। अब चौरानवे का गुणा दो बार करोगे, चौरानवे का गुणा दो बार करोगे और प्लस दो यहाँ पे जोड़ोगे तो यहाँ पे एक सौ अट्ठासी आएगा गुणा करने पे, और जब जोड़ोगे तो एक सौ नब्बे हो जाएगा। अभी एक सौ नब्बे का गुणा दो बार करोगे, एक सौ नब्बे गुणा अगर दो बार करते हो उन्नीस दूना अड़तीस, तीन सौ अस्सी आएगा और तीन सौ अस्सी में दो ऐड कर दो तो कितना हो जाएगा? तीन सौ बयासी हो जाएगा। तीन सौ बयासी किसमें है? एक में नहीं है, दो में है, तीन में नहीं। चो बस दो ऑप्शन, ये जो दूसरा ऑप्शन है ये हमारा राइट ऑप्शन है। तीन सौ बयासी हमारा राइट आंसर है। अभी तीन सौ बयासी, अब तीन सौ बयासी गुणा दो बार करोगे तो दो दूना चार, दो अट्ठे सोलह, एक दो दो तीन छः एक सात, मतलब दो अट्ठे सोलह छः हासिल एक और दो तीन छः एक सात, मतलब सात सौ बासठ आया है और सात सौ बासठ में दो जोड़ दोगे तो सात सौ छाछठ आ जाएगा। हमारा क्वेश्चन का आंसर विकल्प नंबर दो राइट आंसर है। उम्मीद करते हैं आप लोग को ये क्वेश्चन समझ में आ गया है। देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा श्रेणी क्रम में किस प्रकार से क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर बाईस है और इसमें हम देख रहे हैं कि दिया है सात, छत्तीस, ग्यारह, तीस, पंद्रह, चौबीस, दो रिक्त स्थान इसे हमें भरना है, तेईस, बारह, सत्ताईस, छः दिया है क्वेश्चन। ये ये किस प्रकार से सॉल्व होगा, देखिए ये कैसे सॉल्व होता है। यहाँ पे क्या किया गया है, सात में चार जोड़ा गया है, सात चार ग्यारह हुआ, ये चार ऐड किए हैं ना, सात चार ग्यारह हो गया। अब इसके बाद ग्यारह में चार जोड़ा गया है, ग्यारह चार कितना हो गया, ग्यारह चार हो गया पंद्रह। अब पंद्रह में अगर चार जोड़ोगे भैया तो यहाँ पे कितना आएगा, उन्नीस आएगा। उन्नीस किसमें है, उन्नीस इसमें है और उन्नीस इसमें भी है, दोनों में देखते हैं। लेकिन पहले उन्नीस भरना है इसलिए पहला ऑप्शन राइट होना चाहिए। आगे देखते हैं, अभी उन्नीस हो गया। अब उन्नीस में चार जोड़ोगे, देखिए एक स्थान ये खाली है, अब यहाँ पे आएगा उन्नीस चार कितना हो जाएगा, तेईस हो जाएगा। कितना जोड़ने पे, चार जोड़ने पे। अब तेईस में चार जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। ठीक इसी प्रकार से अगला क्रम देखते हैं, छत्तीस है, छत्तीस में से माइनस छः करोगे तो कितना होगा, तीस होगा। तीस है, अब तीस में से माइनस छः करोगे कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। अब चौबीस में से माइनस छः करोगे कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर जो दिख रहा है वो ऑप्शन नंबर पहला क्या है, राइट आंसर है। आप लोग आगे भी सॉल्व करके देख सकते हैं अगर राइट ना हो तो। देखिए यहाँ पे अट्ठारह था, अट्ठारह आया। अब अट्ठारह में छः निकालोगे यहाँ पे कितना आ जाएगा, बारह। बारह में से छः निकालोगे यहाँ पे कितना आएगा, छः। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप लोग को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए अब हम देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन किस प्रकार से है। जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे कि अगला क्वेश्चन है तेईस नंबर। तेईस नंबर पे दिया है क्या, चार, यहाँ पर देखिए चार है, फिर छः है, फिर दस है, फिर अट्ठारह है, फिर चौंतीस है, फिर छाछठ है। अब इसमें क्या किया गया है भाइयों, देखो इसमें क्या किया गया, इसमें किया ये गया है, अगर चार में कितना जोड़ा गया है, दो, तो चार में अगर दो जोड़ोगे तो यहाँ पे छः हो जाएगा। अब छः में अगर चार जोड़ोगे दस हो जाएगा, दस में जोड़ोगे कितना, आठ, तो अट्ठारह होगा। अट्ठारह में जोड़ोगे कितना, चौंतीस होगा। अट्ठारह में अगर हम जोड़ देंगे सोलह, सोलह अगर जोड़ते हैं तो चौंतीस हो जाएगा। देखिए आठ छः चौदह चार हासिल एक, दो एक तीन हो जाएगा सोलह। अब हम चौंतीस में क्या जोड़ेंगे कि चौंसठ आएगा। अगर चौंतीस में हम सोलह दूना बत्तीस, अगर बत्तीस को जोड़ते हैं तो बत्तीस यहाँ पे छाछठ आ जाएगा, आ गया ना। अब बत्तीस दूना चौंसठ, अब अगर इसमें हम, अब इसमें हम क्या जोड़ेंगे, चौंसठ जोड़ेंगे, तो चौंसठ जोड़ेंगे तो यहाँ पे छः चार दस की जीरो हासिल एक, छः छः बारह एक तेरह, एक सौ तीस, एक सौ तीस हमारा राइट ऑप्शन यहाँ पे है, चौथा विकल्प एक सौ तीस आंसर आया है। देखिए आप लोग एक बार फिर से समझिए कैसे हल हुआ है। देखिए यहाँ पे, यहाँ दो का मल्टीपल हो रहा है, दो दूना चार, दो, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस दूना चौंसठ। ठीक, समझ में आया भैया। इधर देखिए दो दूना चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस दूना चौंसठ। यहाँ पे देखिए चार में दो जोड़े छः, छः में चार जोड़े दस, दस में आठ जोड़े अट्ठारह, अट्ठारह में सोलह जोड़े चौंतीस, चौंतीस में बत्तीस जोड़े छाछठ और छाछठ में चौंसठ जोड़ेंगे तो एक सौ तीस ऑप्शन नंबर हमारा चौथा जो कि राइट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है हमारा चौबीसवां। चौबीसवां क्वेश्चन में दिया है क्या, B Y C X D W E V F U. तो आप लोग ये तरीका यहाँ पे ये देखते हुए आप लोग ये समझ गए होंगे कि जब ये श्रेणी क्रम में है, आप लोग एक चीज़ ये भी देख रहे हैं कि ये एक दूसरे के अपोजिट वर्ड है, एक दूसरे के क्या है, अपोजिट लेटर हैं, ये एक दूसरे के अपोजिट लेटर हैं। तो B Y by six due ewe उफ इतना पढ़ाए थे, ये हम अपोजिट जब पढ़ाए तो पढ़ाए थे वर्णमाला में। तो यहाँ पे क्या है, बी उसके बाद सी, सी के बाद डी, डी के बाद ई, ई के बाद एफ, एफ के बाद जी। तो जी एस रॉन्ग है, जी जिसमें होगा वही right. G T, G T road, G का विपरीत T, Gangtok road, G T, G T को हम क्या बोलते हैं, गैंग ट्रैंक रोड। तो ये भी क्वेश्चन हम उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन देखते हैं पच्चीसवां। पच्चीसवां क्वेश्चन में क्या भरा जाएगा, पच्चीसवां क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे डी है, यहाँ पे जी है, यहाँ पे के है। अब विकल्प में ये हमें ये खाली स्थान दिया है, यहीं पे हमें क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे क्या होगा, फिर यहाँ पे क्या दिया है, यहाँ पे वी दिया है। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम लोग यहाँ पे इसका प्लेस वैल्यू रख लेते हैं। ए का प्लेस वैल्यू एक, बी का दो, डी का चार, जी का सात, ग्यारह, के का ग्यारह और वी का बाईस। अब आप लोग थोड़ा ये माइंड लगाएं कि कैसे सॉल्व हुआ है। देखिए कैसे सॉल्व हुआ है। इसमें अगर आप एक जोड़ते हैं तो एक एक दो होता है। अब दो में दो जोड़ोगे चार होगा, चार में तीन जोड़ोगे सात होगा, सात में चार जोड़ोगे ग्यारह होगा और ग्यारह में चार जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। और पंद्रह के प्लेस वैल्यू कितना है, ओ। पंद्रह किसका प्लेस वैल्यू, ओ का। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ओ दिख रहा है। एक चीज़ और अभी कंफ्यूजन हो सकता है, पंद्रह में हमें, पंद्रह में क्या जोड़ते हैं, यहाँ पे चार चार एक मिनट, यहाँ पे देखिए पंद्रह नहीं होगा, आगे चलते हैं, यहाँ फिर से देखते हैं। एक में एक जोड़ेंगे दो, दो में दो जोड़े चार, चार में तीन जोड़े सात, सात में चार जोड़े ग्यारह, तो ग्यारह में हमें पाँच जोड़ना है, चार नहीं जोड़ना है, पाँच जोड़ना है, क्योंकि हम श्रेणी क्रम में चल रहे हैं। तो पाँच जोड़ेंगे सोलह आएगा। अब सोलह आया है तो सोलह हमारा, सोलह किसका प्लेस वैल्यू, पी का प्ले, पी का है, तो ऑप्शन नंबर हमारा पी होना चाहिए। लेकिन ऑप्शन नंबर ऐसे नहीं टिक करेंगे, पहले हम आगे भी देख लें कि ये बैठ रहा है सही कि नहीं। तो सोलह का प्लेस वैल्यू है ना, अब सोलह में हम क्या जोड़ेंगे, ग्यारह में पाँच जोड़े थे, सोलह में छः जोड़ेंगे, तो सोलह चार बीस दो बाईस, मतलब हमारा पी वाला ऑप्शन राइट है। उम्मीद करते हैं ये भी क्वेश्चन आप लोग समझ गए होंगे। चलिए फिर हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा किस प्रकार से सॉल्व होता है। अगला क्वेश्चन नंबर छब्बीस है। अब छब्बीस में दिया है क्या है, चार सोलह छत्तीस चौंसठ, यहाँ पे दो आपको खाली स्थान दिया गया जो कि क्वेश्चन मार्क लगा दिया है। क्वेश्चन मार्क मतलब यहाँ पे आपको आंसर रखना है, आंसर आपके विकल्प में दिया है, यहाँ पे एक सौ छियानवे फिर आगे दिया है। अब ये तो आप लोग देख के ही समझ गए होंगे कि एक किसी ना किसी का, किसी ना किसी संख्या का क्या है, वर्ग है। देखिए यहाँ पे ये दो का वर्ग है, ये चार का वर्ग है, ये छः का वर्ग है, ये आठ का वर्ग है। देखिए दो चार छः आठ, तो यहाँ पे दस का वर्ग होना चाहिए और यहाँ पे बारह का वर्ग होना चाहिए और यहाँ पे चौदह का वर्ग है। समझ में आया इतना बात। ये दो का वर्ग चार, चार का वर्ग सोलह, छः का छत्तीस, आठ का चौंसठ, तो दस का सौ और बारह का एक सौ चौवालीस, चौदह का एक सौ छियानवे, तो एक सौ सौ और एक सौ चौवालीस ऑप्शन नंबर एक में है, जो कि राइट आंसर यही है। ऑप्शन नंबर एक आप लोगों का राइट आंसर है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग ये क्वेश्चन समझ गए होंगे। तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। दोस्तों आपको इसी प्रकार से डेली ये वीडियो मिलता रहेगा। अभी अगला टाइप बचा है, अगला टाइप दिखाते हैं, अगला टाइप कौन सा है तो वो अगला टाइप हम आपको कल सॉल्व कराएंगे। देख लीजिए आप लोग, अगला टाइप आप लोग का समस्या आकृति, फिर से प्रॉब्लम फिगर्स का क्वेश्चन आया है, लेकिन ये क्वेश्चन कुछ अलग सा ही है, तो इस क्वेश्चन को हम अगले वीडियो में आपको देंगे। टाइम ज़्यादा ही हो रहा है, तो दोस्तों हम यहीं पर अपना वीडियो एंड करना चाहते हैं। धन्यवाद।